मन्च पर विराजमान, राज़स्तान के राजपाल, स्रिमान कलराज मिश्र जी, केंद्रिय मंत्रिमंडर के मेरे सहयोगी और इसी धर्ती के सेवक भाई गजेंद्र सी शेखावत, कैलास चोधरी, राज़स्तान सरकार के मंत्री भाई विजनलाल, सांसद और भारतिय जनता पार्टी के प्रदेश्च द्रेक्ष, सिमान सिपी जोसी जी, अन्य हमारे सांसद गाण, सभी जन प्रतिनिदी, देवी और सजनों, सर्वप्रथम एस्वरिय नगरी मंडोर वीर जुर्गादास राठोर जी के स्वीर भुमी को शत्य शत्य नमन करता हूं आज मारगाड की पवित्र धर्ती, जोदपूर में कई बड़े विकास कारियों का लोकारपणवर शिलान्यास हुआ है, बीते नव वरसों में हमने राजस्थान के विकास के लिए जो निरंतर प्रयास किये हैं, उनके परणाम आज हम सब अनुभव कर रहे हैं, देख रहे हैं, मैं आप सभी को इन विकास कारियों के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं, साथियों राजस्थान वो राज्य हैं, जहां प्राचीन भारत के गवरव के दर्शन होते हैं, जिसमें भारत के शावरिय, सम्रुद्दी और संस्कृती जलकती हैं, कुछ समय पहले जोद्पूर में G20 की जो बैठक होई, उसकी तारीफ दुनिया भर के महमानों ने की, चाहे हमारे देश के लोग हो या विदेशी परियाटक हो, हर किसी की इच्छा होती है, कि वो एक बार संसीटी जोद्पूर देखने के लिए जरूर आएं हैं, हर कोई रेतिले धोरों को, महरानगर्ड और जस्वन थड़ा को जरूर देखना चाहता है, यहां के हेंडिकाप को लेकर, बहुत कुछ उसके लिए उत्तन सा रहती है, इसलिए यह जरूरी है कि भारत के गवरवशाली अतीद का प्रतिनी दित्व करने वाला राजस्तान, भारत के भविश्य का भी प्रतिनी दित्व करे, यह तबी होगा, जब मेवार चे लेकर मारवार तक, पूरा राजस्तान, विकास की बुलंदियों को छुए, यहां आधुनिक इंफ्रास्ट्रेक्टर निर्मान हो, बीका नेर से बाड़ मेर होते विए, जामनगर तक जाने वाला एक्सप्रेस वे, कुर्डो, दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस में, राजस्तान में आधुनिक और हाइटेक इंफ्रास्ट्रेक्टर का उदाहरन है, भारत सरकार, आज राजस्तान में, हर दिशा में, चहू दिशा में, रेड और रोड समेत, हर शेत्र में, तेज गती से काम कर रही है, इसी सांग रेलवे के विकास के लिए, करीब करीब साड़े नौ हजार करोड रुपे का बजेट, राजस्तान को दिया गया है, ये बजेट, पिछली सरकार के सालाना आउसत बजेट से करीब, ये चौदा गुना ज्यादा है, और ये मैं कोई पुलिटिकल स्टेटमेंट नहीं कर रहा हूँ, फैक्षिल जानकारी दे रहा हूँ, वन्ना मिडिया वाले लिखेंगे मोधी का बड़ा हमला, आधहती के बाद के इतने दस्टकों में, 2014 तक राजस्थान में लगबग 600 किलोमेटर रेल लाइनों का ही बिज़िकर्ण हुआ, 600 किलोमेटर, बीते नव वर्सों में 3,700 किलोमेटर से ज़्यादा रेल ट्रेक्स का बिज़िकर्ण हो चुका है, इन पर डीजल एंजीन के जगए, एलेक्ट्रिक एंजीन वाली ट्रेने चलेगी, इससे राजस्तान में प्रदुशन भी कम होगा, और हवा भी सुरक्षित रहेगी, अमरिद भारत स्टेशन स्कीम के तहत, हम राजस्तान के 80 से ज़्यादा रेलवे स्टेशनों को भी आदुनिक्ता के साथ विक्सित कर रहे हैं, हमार यहाँ शांदार एरपोर्ट बनानी की फैशन तो है, बड़े-बड़े लोग वहाँ जाते हैं, लेकिन मोदी की दुनिया को जालग है, जहां गरीब और मद्यमबर का ब्रक्ति जाता है, मैं उस रेलवे स्टेशन को एरपोर्ट से भी बढ़िया बना दूँगा, और इसमें हमारा जोदपूर रेलवे स्टेशन भी शामिल आए, भाईयों बहनों, आज रोड और रेल की जिन परियोजनाओं को शुरू किया गया है, उनसे विकास के इस अभ्यान को और गटी मिलेगी, रेल लाइनों के दोहरी करण से यात्रा में लगने वाला जो समय है, वो कम होगा और सुविधा भी बढ़ेगी, मुझे जेसल मैर दिल्ली एक्सप्रेस ट्रेइन और मारवार खामली गार ट्रेइन को हरी जिन दिखाने का भी सौभागे मिला है, और कुछ दिन पहले मुझे वन्दे भारत के लिए भी मोका मिला था, आउसर परदा होगे, ए राजस्तान में टूरिजम सेक्टर को भी नई उर्जा देने में मदद करेगा, साथियो, हमारे राजस्तान की मेडिकल और इंजिनेरिंग एजुकेशन के खेत्र में अपनी एक अलग पहचान रही है, कोटा ने देश को कितने ही डॉक्टर्स और इंजिनेर्स दिये हैं, हमारा प्रयास है कि राजस्तान एजुकेशन के साथ साथ मेडिकल और इंजिनेरिंग की दुरुष्टी से भी नई उचाईयों को प्राप्त करने वाला एक अच्छे सा अच्छा हब बने, इसके लिए एम्प्स जोत्पूर में ट्रॉमा, इमर्जन्सी और क्रिटिकल केर की एडवांस सुविधाओं को विक्सित किया जा रहा है, प्रधान मंत्री आविश्पान भारत इंफ्रासेक्टर मिशन के तहट जीला अस्पतालों में भी क्रिटिकल केर बॉक्स बनाए जा रहे हैं, मुझे खुशी है कि एम्प्स जोत्पूर और आयाइटी जोत्पूर इस समस्थाम और राजतानी नहीं बलकि पूरे देश के प्रीमियर इंस्टिटूट्स बन रहे हैं, एम्प्स अनाएटी जोत्पूर ने मिलकर मेरिकल टेक्नोलोजी के ख्षेतर में नई सम्भावनेह ऊपर काम शुरू किया है, रोबोटिक सर्जिरी जैसे हाई टेक मेडिकल टेकनलोजी भारत को रिसर्स के खेत्र में इंडिस्ट्री के खेत्र में एक नया नई उचाई पर ले जाने वाला काम है इसे मेडिकल टूरिजम को भी बढ़ावा मिलेगा साथियों राजस्तान प्रकृति और पर्यावरण से प्रेम करने वाले लोगों की दर्ती है गुरु जंबेश्वर और बेश्णवाई समाज नेहां सद्यों से उस जिवन्षैली को जीया है जिसका आज पूरी दुनिया अनुसर्ण करना चाहती है हमारी इस विरासत को आधार बनाकर आज भारत पुरे विश्व का मारदर्सन कर रहा है मुझे विश्वास है हमारी ये प्रयाश विक्सित भारत का आधार बनेंगे और भारत विक्सित तभी होगा जब राजस्तान विक्सित होगा हमें मिलकर राजस्तान को विक्सित बनाना है और सम्रुद्द बनाना है इसी के संकल्ब साथ, इस कारकम की मंच की कुछ मर्यादा हैं, तो मैं यहाँ ज़्यादा समय आपको लेता नहीं हूँ, इसका बात खुले मैदान में जा रहा हूँ वहाँ का मिजाज भी अलग होता है, माहूल भी अलग होता है, मकसद भी अलग होता है तो कुछ मिनिट के बाद वहाँ खुले मैदान में मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद झाल